हलो फ्रेंद्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल दोस्तों स्यूड़ियों में हम जानेंगे कि कैसे हम अपने इसडील पेमेंट्स बैंक अकाउंट को अपने गूगल पे अकाउंट में एड़ कर सकते हैं या फिर लिंक कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको गूगल पे ओपन कर लेना है गूगल पे हम यहां पे ओपन कर लेते हैं इसमें हमें लॉग इन कर लेना होगा तो यह उन लोग के लिए जो गूगल पे अल्रेड़ी इस्तेमाल कर रहे हैं रेजिस्टर वगरा कर रखा है उसमें अधार अपने bank accounts एड़ कर रखे हैं और बाकि जो first time user है उनके लिए भी video available है मेरे channel पर तो उसका link अपनों निचे description में मिल जागर यहाँ पर i button में भी video ज़रूर देख लिजएगा उसमें मैंने बताया है कि कैसे आपको register करना होता है गूगल पे पर कैसे pin वगरे generate करना होता ह कैसे अपना account एड़ करना होता है तो बहराल हम यहाँ पर बात करते हैं कि nsdl payments bank account को हम कैसे आप गूगल पे में add करें तो यहाँ पर सबसे पहले आपको आना होगा अपने account में उपर आपको बिल्कुल जो है कोने में एक option देखने को मिलता है अपने account का ही तो इस पर आपक account पर में click कर लेना होगा tap कर लेना होगा तो हमें पूरी list बैंकों के मिलती है तो इसमें बहुत सारे बैंक हम चाहें तो इसमें से अपना जो nsdl bank ढोड़ सकते हैं लेकिन सबसे easy और सबसे आसान method है यहाँ पर उपर search कर लिजी nsdl लिक करके आपको result मिल जाएगा तो result मि interface देखने को मिलेगा तो आपको सिर्फ start पर जो है type करना है click करना है और उसके बाद आपको आगे का process follow करना है तो start पर click करने के बाद अब यहाँ पर हमें debit card की कुछ detail इंटर करना है तो जैसे कि last six digit हमें इंटर करने और expiry date तो वह हम यहाँ पर इंटर कर लेते हैं और इंट अपना pin create करना होता है तो यह पूरी screen black black से अपको नजर आ रही होगी तो basically यहाँ पर हमें एक OTP आता है तो वो OTP automatically यहाँ पर detect कर लेता है या फिर हम चाहरे इंटर भी कर सकते हैं उसके बाद हम यहाँ अपना pin create करते हैं तो अपनी मर्जी से pin आप में जो है दो बार इंट information के लिए होता है तो इस तरह से जो हमें यहाँ पर pin create कर लेने के बाद आपको आगे का process समझाता हूं कि पूरी screen यहाँ पर blank है तो आपको क्या ही समझ में है और यहाँ पर कुछ करना नहीं होता है सिर्फ आपको अपना pin create करना होता है वैसे भी मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ता कि blur करना पड़ता तो बेहतर है कि blank है तो कोई दिक्कत नहीं है अब यहाँ पर मैंना तो मैं screenshot ले सकता हूं जिससे आपको समझा पाऊं और यहाँ पर recording चल सकती है तो जिससे मुझे दूसरे mobile से record करना पड़ता वैसे मुझे पता नहीं था लेकिन फिर भी यह रखे होंगे अपने लाइफ में यह क्या है तो मतलब बिल्कुल इजी है आपको फोर डिजिट का पीन इंटर करना है जो पीन आप यहाँ पर बना सकते हैं आसानी से तो बाइराल चलते हम अपने अगले स्टेप पर क्या में आगे क्या करना होगा तो अब हमें कुछ करना नहीं होता है हमारा बैंक अकाउंट एड़ हो रहा है और पिन क्रियेट होने का बाद जो हमारा यूपी आड़े भी क्रियेट हो जाता है तो हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं देखिए हमारा अकाउंट एड़ हो गया हमारा पिन भी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा आपको इसी तरह की वीडियोज मिलते रहेंगे कोई भी दिक्का था थी कमेंट जरूर करिएगा